Hello everyone, Nikhaar designs में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम sleeves ki cutting karna सिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपकी किसी भी साइज की कुर्ती का armhole हो, आपको स्लीव्स परफेक्ट कटिंग करने का आज ये मेथड बताऊंगी, जिससे आप एक ही बार में ये sleeves cutting karna सीख जाएंगे। तो अगर आप बिगनर्स हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, उसके लिए ये हमने पेपर लिया है और पेपर को हमने इस तरीके से जो है फोल्ड करके रख दिया है। अभी हमें ऊपर की तरफ से पहले पेपर को सीधा कट कर लेना है। तो इस तरीके से पेपर को कट करने के बाद अभी देखिए हम armhole की तरफ जो है हाफ इंच पर एक मार्जिन का निशान लगाएंगे इस तरीके से। और इस निशान के नीचे से अभी हम अपने sleeves की लंबाई का निशान लगाएंगे। तो यहाँ आपके जो भी साइज की sleeves हो आपने उस साइज की लंबाई का निशान लगाना है। तो मैं यहाँ पर दस इंच पर एक निशान लगाऊंगी और एक इंच हम आगे की तरफ फोल्डिंग का निशान लगाएंगे। तो मैं ग्यारह इंच पर निशान लगाऊंगी इस तरीके से। और इन दोनों निशानों को जो है हम स्केल की मदद से सीधा कर देंगे। तो अभी मैं sleeves की बॉटम जो है दस इंच लूँगी, तो उसका हाफ में जो है पाँच इंच पर एक निशान लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगी किसी भी साइज के armhole की sleeves को कटिंग करने के लिए। तो देखिए ऊपर हम हाफ इंच का छोड़ते हुए तीन इंच पर armhole की तरफ हमें निशान लगाना है और इस तरीके से हम सीधी लाइन बना लेंगे। तो आप किसी भी साइज की कुर्ती की sleeves कट करोगे तो आपने जो है इसी तरीके से हाफ इंच ऊपर छोड़ते हुए तीन इंच पर एक निशान लगाना है। तो अभी हम देखिए armhole का साइज निकालेंगे। तो थर्टी फोर हमारी चेस्ट है, तो उसका फोर्थ भाग हमारा आता है साढ़े आठ इंच। तो फ्रेंड्स, हमें देखिए सीधा नहीं लेना है, इस तरीके से हमें ऊपर की तरफ से ऐसे तिरछे में देखना है साढ़े आठ इंच हमारा कहाँ आ रहा है। तो ये हमारा साढ़े आठ इंच आ रहा है, तो उससे हम हाफ इंच कम लेंगे। तो हम जो है आठ इंच पर एक निशान लगाएंगे armhole का। तो जो भी चेस्ट का साइज हो आपका, उसको फोर से डिवाइड करके आपने उससे हाफ इंच कम ऐसे तिरछे में निशान लगाना है। तो ये हमने आठ इंच पर निशान लगाया है। अभी हम armhole की गोलाई जो है ऊपर से ढाई इंच छोड़ते हुए हमें armhole का शेप देना है। तो देखिए इस तरीके से ढाई इंच तक हमें सीधा लेना है, उसके बाद में हमें armhole का शेप देना है। तो इस तरीके से हमें जो है armhole की गोलाई दे देना है। तो ये हमारे armhole की गोलाई हो गई है। तो अभी देखिए फ्रेंड, ऊपर के निशान को जो है हम इस तरीके से बॉटम के निशान से अभी मिला लेंगे और हमें जो भी एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है उसका भी हम एक निशान लगा लेंगे। तो आगे की तरफ देखिए फ्रेंड्स, अभी जो ये बॉटम फोल्ड करेंगे वहाँ से हमें इस तरीके से सीधा नहीं लेना है, थोड़ा सा हमें ऐसे तिरछे में निशान लगाना है। तो ये निशान मैं क्यों लगा रही हूँ वो मैं आपको स्लीव्स कट करने के बाद में बताऊँगी। तो अभी देखिए हम फ्रंट armhole का भी शेप दे देंगे इस तरीके से।
तो ये हमारा फ्रंट armhole का भी शेप हो गया है। अभी हम जो है हमारे sleeves ki cutting कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये आपको सबसे इजी मेथड बता रही हूँ। अगर आपके कोई भी इससे भी साइज की कुर्ती हो, आप इसी तरीके से armhole की cutting करिए, आपकी कुर्ती के armhole से जो है परफेक्ट बैठेंगी sleeves. तो अभी हम फ्रंट armhole के शेप की भी कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारे sleeves की प्रॉपर कटिंग तो हो गई है। अभी हम यहाँ पर एक नोचिस लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स ये वीडियो में देखिए मैंने आपको बताया था कि हमने बॉटम की तरफ से जो है ऐसे तिरछे में क्यों स्लीव्स कट की हैं, वो अभी मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए हम जब फोल्ड करते हैं यहाँ से, तो ये हमारा कपड़ा अगर सीधे में लेते तो यहाँ से हमारा कपड़ा कम जाता। तो तिरछे में लेने के बाद ये हमारी परफेक्ट इसकी जो है फोल्डिंग आ जाएंगी। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।